Guys, India के अंदर हर कोई internet यूज़ करते हैं एंड जो भी हम internet सर्विस प्रोवाइडर से जो भी प्लान लेते हैं हम, तो उससे हम कभी सेटिस्फाइड नहीं होते एंड हमें हमेशा लगता है ऐसे कि जो हम प्लान यूज़ कर रहे हैं internet सर्विस प्रोवाइडर का वो हमें फुलफिल नहीं कर रहा जो हमने प्लान सिलेक्ट किया है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूँ कि ऐसे क्यों हमें लगता है हमेशा। Hi guys, my name is Swapnil and आज की इस वीडियो में मुझे आपको internet के स्पीड के बारे में बताने कि एग्जैक्टली वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है internet का स्पीड एंड हम उसे स्पीड के इसमें कैसे एक्सपीरियंस करते हैं। internet के जो भी सर्विस प्रोवाइडर होते हैं ना, वो हमेशा हमें जो उनके प्लान्स की जो जानकारी है ना Mbps में देते हैं, mega bits per second. M B P S के अंदर आपने देखा होगा जो बी होता है ना वो हमेशा स्मॉल होता है, ठीक है। तो इसका क्या मेजर डिफरेंस है मैं आपको बताऊँगा। एंड फिर बाद में जो भी हम internet पे वेब स्ट्रीमिंग करते हैं या डाउनलोड करते हैं, वीडियोस यूट्यूब पे देखते हैं, कुछ भी आप डाउनलोडिंग वगैरह सॉफ्टवेयर्स वगैरह कुछ भी आप करते हो internet पे, वो हमेशा आपको Mbps में शो किया जाता है। बट उसका जो Mbps का जो बी होता है वो कैपिटल होता है, जिसको हम कहते हैं कि मेगा बाइट्स पर सेकेंड। तो यही डिफरेंस है mega bits per second and mega bytes per second. तो काफ़ी लोगों ने जो स्लाइट डिफरेंस है बी में, capital B and small B में, ये किसी ने ऑब्जर्व नहीं किया होगा या ऑब्जर्व किया होगा तो भी सोचा होगा कि वो सेम ही है, Mbps ही है, बट वैसी नहीं है। इसी के कारण जो मेजर डिफरेंस आता है internet के स्पीड स्पीड में वो हमें फील होता है। आप सभी को ये एप्लीकेशन पता है speedtest का, जिससे हम internet की जो स्पीड है हमेशा टेस्ट करते रहते हैं। ओकेशनली जब भी हमें फील होता है कि internet की जो स्पीड है हमें अप्रोप्रिएटली नहीं मिल रही प्लान के हिसाब से, तो जैसे कि अभी मैं आपको मेरी internet की स्पीड जो है ना वो टेस्ट करके बताता हूँ। उसके अंदर जो आपको मुझे दिखाना है वो यही दिखाना है कि अभी जो भी download speed हो रही है तो वहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो कि Mbps में डाउनलोड हो रही है, जहाँ पे जो बी है ना वो स्मॉल है, mega bits पर सेकेंड। तो मेरी जो डाउनलोड की स्पीड है वो eleven M B P S per second की शो हो रही है एंड अपलोड की जो स्पीड है वो टेन Mbps में। यहाँ पे आप ऊपर देख रहे हो कि जो बी है वो स्मॉल इसमें शो किया है, यहाँ पे बड़ा वाला बी बी नहीं शो किया जा रहा। तो जैसे कि अभी मैंने आपको जस्ट दिखाया कि जब भी हम हमारा internet का जो स्पीड कैलकुलेट करते हैं तो उसका जो ऊपर का कैलकुलेशन का जो Mbps का जो बी होता है वो भी हमेशा स्मॉल में ही होता है। पर हमारा जो कंप्यूटर मोबाइल वगैरह जो है ये हमेशा जो स्पीड है internet का, जब भी हम कुछ डाउनलोड करते हैं या स्ट्रीमिंग वगैरह करते तो ये हमेशा बाइट्स पर सेकेंड में ही कैलकुलेट करता है, ये बिट्स पर सेकेंड में नहीं चलता। इसलिए कभी कभी हमें बफरिंग वगैरह वीडियोज़ में या डाउनलोडिंग हमारी जो स्पीड स्लो हो जाती है वो इसी के कारण होती है, क्योंकि कंप्यूटर हमेशा बाइट्स पर सेकेंड में कैलकुलेट करता है। अगर आपको बिट्स एंड बाइट्स में कंफ्यूज हो रहा है तो मैं आपको सिंपल वे में बताता हूँ कि जो भी आपको आपका internet सर्विस प्रोवाइडर जो भी प्लान आपने सिलेक्ट किया है internet के लिए, एंड आपको चेक करना है कि वो जो प्लान है वो सही तरीके से मुझे प्लान के हिसाब से स्पीड मिल रहा है या नहीं मिल रहा। तो आप सिर्फ इतना कीजिए कि आपका जो भी प्लान है, जैसे कि टेन Mbps का अगर आपका प्लान है तो टेन Mbps को Ten thousand divided by eight कीजिए तो आपको जो स्पीड आएगा around one point five M B P S के अराउंड आएगा। अगर ये आ रहा है तो मतलब आपका जो स्पीड है ये सही चल रहा है internet सर्विस प्रोवाइडर से। Twenty M B P S का प्लान है तो twenty thousand divided by eight कीजिए तो two point four two point five के आसपास आपको स्पीड आनी चाहिए। One M B P S के लिए one thousand divided by eight कीजिए, one twenty five K B P S के अराउंड आपको स्पीड आएगा। एंड इस तरीके से आप हमेशा अपने internet सर्विस प्रोवाइडर से वो जो स्पीड दे रहे हैं आपको वो सही दे रहे हैं या नहीं, वो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो सिंपल वे में, without getting confuse in bits and bytes. ये बिट्स एंड बाइट मैंने आपको इसलिए बताया, ये बिट्स एंड बाइट्स जो है internet speed का, capital B and small B, ये मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि आपको भी पता चलना चाहिए कि जब हम internet से कोई भी चीज़ डाउनलोड करते हैं तो बाइट्स में डाउनलोड करते हैं। जब भी हम internet सर्विस प्रोवाइडर से कोई भी प्लान वगैरह लेते हैं या हम हमेशा स्पीड वगैरह कैलकुलेट करते हैं तो बिट्स में करते हैं। एंड ये हमेशा याद रखिए, जो आपके जो internet सर्विस प्रोवाइडर है वो जो आपको स्पीड देते हैं वो हमेशा बिट्स में देते हैं, जो स्मॉल बी होता है। एंड इसी कारण जो कैलकुलेशन भी होता है internet speed का वो स्मॉल बी में ही किया जाता है। एंड आपका जो भी मोबाइल कंप्यूटर से आप कुछ भी स्ट्रीमिंग डाउनलोडिंग वगैरह कुछ भी आप करते हो, ये हमेशा बाइट्स में होता है जिसका बी कैपिटल होता है। इसलिए आप कोई भी जब फाइल वगैरह डाउनलोड करते हो तो M ten M B per second जिसका बी कैपिटल होता है वो आपको शो किया जाता है। एंड इसी के कारण आपका जो internet का स्पीड है ना वो भी कम हो जाता है। तो जैसे कि मैंने आपको कैलकुलेशन पार्ट बताया, अगर आपको उस कैलकुलेशन के हिसाब से internet की जो स्पीड आ रही है सर्विस प्रोवाइडर से, अगर वो सही आ रही है तो आपको internet वाले को कंप्लेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं आ रही है उस हिसाब से तो आप कंप्लेंट कीजिए। तो इस वीडियो में मुझे आपको यही बताना था कि हमें जो भी हम internet सर्विस प्रोवाइडर से कोई भी प्लान लेते हैं तो उसमें हमें internet की स्पीड की कमी क्यों महसूस होती है। It's just because bits and bytes, small b and बड़ा बी के कारण। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो इसे लाइक एंड कमेंट करके मुझे बताइए। एंड नहीं हो इस चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Till then stay safe and जय हिंद।